Hello students, rest and motion के नेक्स्ट वीडियो में आपका स्वागत है। आज की क्लास में हम numerical based on vertical motion ये करने वाले हैं। ठीक है, तो वर्टिकल मोशन के हमने फॉर्मूले देख लिए थे। अगर हम ऑब्जेक्ट को अपवर्ड डायरेक्शन में प्रोजेक्ट करते हैं तो बीच वाले टर्म सबके क्या है, नेगेटिव है, बीच का साइन क्या है, नेगेटिव है, और डाउनवर्ड करते हैं तो बीच का साइन क्या है, पॉजिटिव है। ठीक है, तो आप ये ध्यान में रखेंगे। अब मैं फर्स्ट न्यूमेरिकल देखूं क्या है ये। An object is thrown in upward direction with velocity 40 metre per second. देखो नॉर्मल सी कंडीशन है, किसी ऑब्जेक्ट को आपने ऊपर के डायरेक्शन में इनिशियल वेलोसिटी दी है 40 मीटर पर सेकेंड। ठीक है, तो कुछ हाइट तक जाएगा। अगर आप किसी ऑब्जेक्ट को कुछ इनिशियल वेलोसिटी देंगे तो वो कुछ पर्टिकुलर हाइट तक जाएगा, फिर वहाँ पे वो बिल्कुल बहुत थोड़े से टाइम के लिए, वो सेकेंड से भी बहुत कम होगा, उतनी देर के लिए वो रुकेगा और फिर वो नीचे आ जाएगा। क्लियर है? तो क्वेश्चन क्या है, find maximum height attained by it. इस ऑब्जेक्ट ने क्या मैक्सिमम हाइट अटेंड किया है। Time to reach maximum height, कितना टाइम लगा। ठीक है, जो भी जेन्युइन बातें हो सकती है, क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं कि मैक्सिमम हाइट इसने क्या अटेंड किया होगा, ऊपर तक पहुंचने में कितना टाइम लगा होगा। ठीक है, थर्ड क्वेश्चन है total distance and displacement covered by it if finally reaches to thrower's hand. अब ये क्वेश्चन क्या है कि अब ये ऑब्जेक्ट ऊपर जाके रुक तो नहीं जाएगा ना, थ्रोअर के हैंड में आएगा, जिसने इस ऑब्जेक्ट को फेंका था। सपोज ये कोई बॉल था तो ये बॉल क्या आएगा, प्लेयर के हैंड में आ जाएगा। तो क्या बताना है आपको, टोटल डिस्टेंस और टोटल डिस्प्लेसमेंट। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन है total time taken during motion. तो बिल्कुल ध्यान से देखिए, ठीक है, मैं बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करने वाला हूँ, बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं होगी। यहाँ पे मैंने एक डायग्राम ड्रॉ कर लिया, ये एक बॉल है या कोई ऑब्जेक्ट है, इनिशियल वेलोसिटी मैंने लिखा 40 मीटर पर सेकेंड। तो बहुत सिंपल है ये, इनिशियल वेलोसिटी की वैल्यू क्या है, 40 मीटर पर सेकेंड। ठीक है, अब ये फाइनली यहाँ तक पहुंचा तो यहाँ वेलोसिटी कितनी हो जाएगी बताओ। फाइनल पॉइंट पे मैंने बताया वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, जीरो। अब ये यहाँ पहुंच कर रुक तो नहीं जाएगा, ठीक है, मोशन को रिवर्स करेगा और फाइनली थ्रोअर्स के हैंड में आ जाएगा। तो मैंने एज्यूम कर लिया कि ये डिस्प्लेसमेंट कितना है, स्मॉल एच है। अब मैं इनिशियल और फाइनल इन दोनों पॉइंट की बात करता हूँ, ठीक है, और सारे जो भी डेटा है वो मैं लिखता हूँ। क्या क्या गिवन है, you forty, we zero और स्मॉल जी क्वेश्चन में गिवन है 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, हम क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चलेंगे, वैसे ये 9.8 होता है। अगर क्वेश्चन में कोई वैल्यू स्मॉल जी की गिवन नहीं है तो आपको 9.8 ही लेनी है। ठीक है, तो फॉर्मूला जो तरीका था हमारा, पहले हमने क्या लिखा, जो भी फिजिकल क्वांटिटी है वो लिखा। अब देखा कि इससे रिलेटेड कौन सा फॉर्मूला है जो हमें हाइट दे सकता है। तो देखो you, we और स्मॉल जी गिवन है। अगर आपको कंफ्यूजन होता है कि कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करें तो आप तीनों फॉर्मूले साइड में लिख के देख लो। ठीक है, तीनों फॉर्मूले लिखो साइड में। पहला फॉर्मूला क्या था, v equal to U minus G T minus क्यों लिख रहा हूँ? क्योंकि अपवर्ड मोशन की बात हो रही है। दूसरा फॉर्मूला क्या था? H equal to U T minus half G T square ठीक है, और तीसरा फॉर्मूला क्या था? V square equal to U square minus two G H आप तीनों फॉर्मूला अप्लाई करके देखिए। ठीक है, अब देखिए अगर पहला फॉर्मूला हम देखते हैं तो टाइम निकल जाएगा, टाइम निकलेगा, है ना? हमें फ़र्स्ट क्वेश्चन में हाइट निकालने को बोला गया। दूसरे क्वेश्चन में हाइट तो है लेकिन उसके लिए टाइम चाहिए, तो या तो आप इन दोनों को अप्लाई करें, ऐसा भी कर सकते हैं। ठीक है, या तो U T minus half G T square और you minus G T इन दोनों फॉर्मूलों को अप्लाई करें, या फिर एक ही फॉर्मूला अप्लाई करें V square equal to U square minus two G H ठीक है, देखो कैसे, ये मैंने लिखा फॉर्मूला, we zero है, यू की वैल्यू फोर्टी है minus two G H, H unknown है, निकल जाएगा मैथमेटिकली, हम सॉल्व करेंगे एटी मीटर आंसर आ जाएगा। ठीक है, सेकेंड क्वेश्चन है टाइम। अभी देखो मैंने बताया ना कि अगर इसको आप यूज करोगे तो we, you और सी गिवन है, टी निकल जाएगा। तो ये देखो v equal to U minus G T लिखा, अब मैं इसको सॉल्व करता हूँ, वी कितना गिवन है जीरो, you कितना है फोर्टी, जी की वैल्यू गिवन है टेन, तो टेन टी, और फर्दर ये क्या आ जाएगा ten T equal to forty, यही होगा ना। मैथ्स यूज करो, फोर्टी बाई टेन कितना आ गया टाइम, फोर सेकेंड। तो ऊपर जाने में क्या टाइम लगा, four second maximum height reach होने में। क्लियर है बिल्कुल। चलो थर्ड पार्ट की तरफ आते हैं, टोटल डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट। तो देखो टोटल डिस्टेंस क्या होगा, ऊपर जितना गया और नीचे जितना गया दोनों ऐड करना पड़ेगा ना। तो ऊपर जितना गया वो हाइट तो आप निकाल चुके हो, तो टोटल डिस्टेंस क्या आ जाएगा, एट्टी प्लस एट्टी, यही होगा ना, वन सिक्सटी मीटर। बताइए, सिंपल है। डिस्प्लेसमेंट बताओ, मैंने बिल्कुल स्टार्टिंग में ही रेस्ट एंड मोशन के बिल्कुल स्टार्टिंग में बताया था, यही वाली कंडीशन बताई थी कि अगर हम एक बॉल को ऊपर फेंकते हैं और फिर वो हमारे हैंड में आ जाता है तो डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, जीरो, क्योंकि इनिशियल और फाइनल पॉइंट क्या है, सेम है ना, तो डिस्प्लेसमेंट क्या आ जाएगा, जीरो। ठीक है, total time taken during motion, आप बताओ टोटल टाइम कितना, तो मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे बिल्कुल सिमेट्री होती है। आप एक ऑब्जेक्ट को जब ऊपर की तरफ फेंकते हैं तो ऊपर जाने में उसको जितना टाइम लगता है, नीचे आने में भी उतना ही टाइम लगेगा। और अगर तुम चाहो तो मैथमेटिकली करके देख सकते हो। ठीक है, आप केवल डाउनवर्ड मोशन को देखें, हाइट की वैल्यू पता चल चुकी है हमें, इनिशियल वेलोसिटी जीरो ले लो, ठीक है, और टाइम निकाल के देखो, h equal to U T plus half G T square, downward motion के लिए टाइम आपका यही निकल के आ जाएगा जो हमने निकाला था, फोर सेकेंड। तो ऊपर जाने का टाइम फोर सेकेंड और नीचे जाने का टाइम फोर सेकेंड, आपको निकाल के नहीं दिखाना, मैंने आपको बता दिया कि सिमेट्री से ऐसा ही होगा। तो टोटल टाइम क्या आ जाएगा हमारा बताओ, फोर प्लस फोर कितना आ जाएगा, एट सेकेंड। ठीक है बिल्कुल। तो ये एक बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन था हमारा वर्टिकल मोशन का। अब हम इसके ऊपर बेस्ड कुछ और अच्छे क्वेश्चंस देखेंगे। ठीक है, तो इसके ऊपर बेस्ड हम कुछ और अच्छे क्वेश्चन देखने वाले हैं। एक बार हम इन क्वेश्चंस को भी अच्छी तरह से पढ़ लें, समझ लें और फिर हम इसको सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन है हमारा, an object is gently dropped from a building of height 120 meter and another is thrown in upward direction with velocity 60 meter per second from base of building simultaneously. तो देखो क्या क्वेश्चन है कि किसी ऑब्जेक्ट को जेंटली ड्रॉप किया गया है किसी बिल्डिंग की 120 मीटर की बिल्डिंग की हाइट से, और दूसरे को उसी समय ऊपर की तरफ फेंका गया 60 मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी से। क्वेश्चन तो समझ में आ रहा है ना कि एक बिल्डिंग की हाइट 120 मीटर है, ठीक है, और सेम इंस्टेंट पे सेम टाइम पे एक को नीचे गिराया गया जेंटली, मतलब यू कितना है जीरो, और दूसरे को ऊपर फेंका गया 60 मीटर पर सेकेंड से। तो ऐसी कंडीशन हो सकती है, बड़ी सिंपल सी कंडीशन है, ठीक है। आपके और आपके फ्रेंड वाली एक कंडीशन मैं ले लेता हूँ। आपने क्या किया, एक बॉल ऊपर से छत से नीचे गिराया और आपका फ्रेंड क्या करता है, सेम टाइम में एक बॉल नीचे से आपकी तरफ फेंकता है। तो कोई एक पर्टिकुलर कंडीशन हो सकती है जब दोनों बॉल आपस में क्या करें, कोलाइड करें। कुछ डिस्टेंस पे आपका बॉल गया और ऊपर से बॉल आया, वो दोनों आपस में क्या करें, कहीं ना कहीं कोलाइड करेंगे ना, ठीक है। तो आपको यही बताना है कि किस टाइम पे एंड हाइट फ्रॉम बॉटम, और बॉटम से किस हाइट पे वो दोनों आपस में कोलाइड करते हैं। तो देखो दोनों के लिए टाइम तो सेम रहेगा ना। बच्चे यहाँ भी थोड़े कंफ्यूज होते हैं, वो सोचते हैं दोनों के लिए टाइम क्यों सेम रहेगा। मैं आपको बताता हूँ दोनों के लिए टाइम क्यों सेम रहेगा। सपोज ट्वेल्व ओ क्लॉक पे आपने बॉल नीचे की तरफ गिराया और ट्वेल्व ओ क्लॉक पे ही आपके फ्रेंड ने बॉल ऊपर की तरफ फेंका। अब सपोज ट्वेल्व वन पे दोनों एक दूसरे से कोलाइड होते हैं, तो दोनों के लिए टाइम तो सेम हो गया ना, ट्वेल्व से लेकर ट्वेल्व वन के बीच का टाइम क्लियर है। अगर दो इवेंट एक साथ स्टार्ट हुए और एक साथ कोलाइड हो रहे हैं तो दोनों के लिए टाइम क्या रहेगा, सेम रहेगा। मान लो ट्वेल्व ओ क्लॉक पे, मान लो पाँच मिनट के बाद टकराते हैं, सपोज हमने कोई हाइपोथेटिकल कंडीशन ले ली कि दोनों पाँच मिनट के बाद टकराते हैं, तो दोनों के लिए टाइम क्या रहेगा, पाँच मिनट ही रहेगा ना। तो मैंने दोनों के लिए टाइम क्या लिख ले लिया, सेम ले लिया, ठीक है। अब मैं ऊपर वाले ऑब्जेक्ट को एच हाइट एज्यूम कर लूं कि सपोज ये एच हाइट ट्रेवल करता है, फिर ये नीचे वाले ऑब्जेक्ट से कोलाइड होता है, तो नीचे वाला ऑब्जेक्ट कितने डिस्टेंस पे होगा, 120 माइनस एच, बताओ होगा। नीचे वाला ऑब्जेक्ट कितने पे होगा, 120 माइनस एच पे, क्योंकि टोटल क्या है 120 है। तो फर्स्ट ऑब्जेक्ट के लिए मैं फॉर्मूला लिखने वाला हूं, ऊपर से नीचे आ रहा है तो बीच का साइन प्लस होता है, तो U T plus half G T square. बताओ कोई प्रॉब्लम है क्या?
ठीक है, बिल्कुल। U कितना है? ज़ीरो तो h की क्या वैल्यू हो जाएगी? हाफ़ जी टी स्क्वायर, यही वैल्यू हो जाएगी। नीचे वाला ऑब्जेक्ट देखो, इसकी हाइट कितनी है? 120 ट्वेंटी माइनस एच तो अभी h की जगह क्या लिखेंगे? 120 ट्वेंटी माइनस h U T U क्या है? 60 वैल्यू गिवन है ना तो 60 इंटू टी मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, ठीक है। और अपवर्ड मोशन है सेकेंड ऑब्जेक्ट के लिए तो ये अपवर्ड मोशन है ना तो सेकेंड ऑब्जेक्ट के लिए जब ये अपवर्ड मोशन है तो बीच का साइन क्या आ जाएगा? माइनस तो माइनस क्या लिखेंगे? हाफ़ जी टी स्क्वायर ठीक है। अब दोनों इक्वेशन मैं बोलूँगा कि आप इन दोनों को क्या कर लो, ऐड कर लो। ऐड करने से काम बहुत आसान हो जाएगा। जब हम दो इक्वेशन ऐड करते हैं तो लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड से ऐड करते हैं, ये प्लस एच है, ये माइनस एच है, कैंसिल हो गया। राइट हैंड साइड को राइट हैंड साइड से, तो ये कैंसिल हो गया, ठीक है। 120 इक्वल टू क्या आ गया? 60 इंटू टी, बताओ होगा। तो टी इक्वल टू क्या लिखने वाले हैं? 120 बाई सिक्सटी कितना आ जाएगा? टू सेकेंड, ठीक है। अच्छी तरह समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन में a ball is drop from the top of a tower of height h. किसी बॉल को आपने किसी टावर एच हाइट के टावर से नीचे गिराया, ठीक है। It covers a distance h by two in last second of its motion. How long does the does the ball remain in air? तो किसी बॉल को हम आ, किसी टावर से नीचे गिराते हैं, ठीक है, कुछ टाइम लगेगा, पता नहीं है क्या टाइम लगेगा, लेकिन एक हिंट गिवन है कि लास्ट सेकेंड में ये एच बाई टू ट्रेवल करता है, ठीक है। तो मैंने इस हाइट को दो छोटे छोटे height h by two h by two में डिवाइड कर दिया, और ये क्वेश्चन में गिवन है कि लास्ट सेकेंड में, ठीक है, यहाँ पे मैंने टी लिखा है, टी नहीं होगा ये, ये क्या रहेगा हमारा वन सेकेंड, क्योंकि वन सेकेंड में ये कितना ट्रेवल करता है एच बाई टू। हम क्या करेंगे, टोटल टाइम एज्यूम कर लेंगे कुछ, टोटल टाइम हमने टी एज्यूम कर लिया, और ये गिवन है कि लास्ट सेकेंड में एच बाई टू, मतलब लास्ट सेकेंड का क्या मतलब है वन सेकेंड, है ना। अगर ये मोशन सपोज फाइव सेकेंड का है टोटल मोशन, मुझे नहीं पता कितने सेकेंड का है, तो लास्ट सेकेंड क्या हो गया, फोर और फाइव के बीच वाला वन सेकेंड, वैल्यू तो वन सेकेंड ही है ना। तो अगर लास्ट सेकेंड में एच बाई टू है तो उसके ऊपर जो टाइम बचा वो कितना रहेगा, टी माइनस वन, और उसमें भी क्या डिस्टेंस है एच बाई टू, ठीक है। तो अब इसे दो पार्ट में डिवाइड कर दिया मैंने, ए बी पार्ट और बी सी पार्ट। तो वन बाय वन करके दोनों पार्ट के लिए हम कैलकुलेट करेंगे। हमें इस टाइम टी को बताना है कि कितने टाइम के लिए मोशन हुआ है ना, जब ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे गिराया गया और लास्ट सेकेंड में ये हाफ डिस्टेंस ट्रेवल कर लेता है। तो ए बी पार्ट में देखो कितना डिस्टेंस ट्रेवल हो रहा है, एच बाई टू। तो मैं फॉर्मूला लगाने वाला हूँ, ऊपर से नीचे का मोशन है डाउनवर्ड मोशन, तो क्या लिखते हैं, h equal to U T plus half G T square, यही लिखेंगे ना। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, U T plus half G टी की जगह क्या है? टी माइनस वन देखो यहाँ पे। कैसे वो मैंने बता दिया टोटल टाइम मैंने टी लिया हुआ है और वन सेकेंड में ये वाला मोशन है एच बाई टू तो बचा हुआ टाइम क्या हो जाएगा? टी माइनस वन क्लियर है? तो यू तो हमारा ज़ीरो है, ठीक है। अब हम पार्ट ए सी की बात कर लेते हैं, इसको सॉल्व करेंगे, लेकिन इसमें कोई ज़्यादा नोन गिवन है नहीं, ठीक है। टी हमें फाइंड ही करना है तो टी हम डायरेक्टली फाइंड कर नहीं पाएँगे, केवल एक इक्वेशन से एच के टर्म में आंसर आ जाएगा, है ना। तो दूसरा इक्वेशन हमें निकालने की ज़रूरत है तो अब एसी पार्ट को ध्यान से देखें एसी की टोटल हाइट कितनी हो जाएगी एच अब हम बीसी पार्ट क्यों नहीं देख रहे? बीसी पार्ट हम इसलिए नहीं देख रहे कि अगर आप बीसी पार्ट के लिए कैलकुलेट करोगे तो आपको पॉइंट बी की वेलोसिटी भी निकालनी पड़ेगी तो कैलकुलेशन थोड़ा लेंदी हो जाएगा। तो मैं क्या देख रहा हूँ एसी पार्ट को देख रहा हूँ, उससे हमें पॉइंट ए की वेलोसिटी देख अप्लाई करनी होगी और वो कितनी है? ज़ीरो। पॉइंट ए पे तो वेलोसिटी ज़ीरो है ना। तो एसी पार्ट के लिए मैंने h equal to U T plus half G T square. अब यहाँ पे तो हम टी लिख सकते हैं क्योंकि टोटल डिस्टेंस हो गया एच, तो टोटल टाइम भी आ जाएगा ना। क्लियर है? ठीक है। तो यहाँ पे तो ये h by two equal to ये था और यहाँ पे ये एच इक्वल टू आ गया। तो एच हमें चाहिए क्या? बताओ पहले, क्या हमें एच चाहिए? बिल्कुल नहीं, एच तो हमें चाहिए ही नहीं ना, हमें तो केवल टाइम चाहिए कि बॉल कितने टाइम तक एयर में रहा। ठीक है, तो फर्स्ट इक्वेशन में देखो मैं टू और टू कैंसिल कर सकता हूँ, ये तो जीरो हो गया, मान लो ये फर्स्ट इक्वेशन है। अब फर्स्ट और सेकंड को मिला सकते हैं क्या? यहाँ पे you zero है, यहाँ भी जीरो है। फर्स्ट और सेकंड में दोनों में लेफ्ट हैंड साइड में क्या है? स्मॉल एच है। अगर लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है तो राइट हैंड को भी इक्वल कर सकते हैं। तो देखो कैसे करेंगे, फ्रॉम वन एंड टू देखिए क्या होगा, g t minus one square, यहाँ पे क्या लिखेंगे, हाफ जी टी स्क्वायर, ये हो जाएगा ना। बताओ क्लियर है? यहाँ पे जी टी, क्योंकि एच बाई टू था तो वो टू कैंसिल हो गया, तो हाफ जी टी स्क्वायर। अब देखो जी और जी भी कैंसिल हो जा रहे हैं, ठीक है। तो इक्वेशन को हम सॉल्व करें तो t square minus two t plus one आ रहा है, इधर क्या आ रहा है टी स्क्वायर बाई टू, ठीक है। स्पेस थोड़ा कम है तो मैं इसी तरह से कर रहा हूँ इसे। ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा तो लेफ्ट हैंड साइड में two t square minus two t plus one और राइट हैंड साइड में ये टी स्क्वायर है, इसको अगर हम लेफ्ट हैंड में लेके आए तो ये इस तरह से two t square minus t square क्या आता है, ये टी स्क्वायर बताओ होगा minus two t plus one. और ये किस तरह का फॉर्मेट आ गया हमारा, आ, सब बाकी चीज़ें हमने ठीक की है ना, नहीं थोड़ी सी गलती भी हुई है, बिल्कुल हुई है। ये टू टू जा फोर हो जाएगा। जब आपने टू से मल्टीप्लाई किया तो ये फोर हो जाएगा और ये टू वन जा टू हो जाएगा, ठीक है। तो ये फोर है और ये टू है। अब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गया, ठीक है। अगर आपने क्वाड्रेटिक मैथ्स में पढ़ा हुआ है तो क्वाड्रेटिक की हेल्प से आप इसको सॉल्व करके मुझे बताएँ, ठीक है। अगर बच्चों ने क्वाड्रेटिक नहीं पढ़ा है तो मैं फिर इसी के कमेंट में इसका आंसर सॉल्व करके बताऊंगा, क्लियर है, क्योंकि क्वाड्रेटिक अभी आपको इस क्वेश्चन के लिए मैं समझा नहीं पाऊंगा, ठीक है। तो अगर आपने क्वाड्रेटिक पढ़ा हुआ है तो वहाँ पे जो फॉर्मेट होता है a x square plus b x plus c equal to zero, और फिर हमें आ, एक्स की वैल्यू निकालनी होती है, तो यहाँ एक्स की जगह पे टी है, तो आप उसकी वैल्यू निकाल के मुझे बताएं। चलो अब इसके लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। An object is thrown in upward direction with speed 5 metre per second from top of a building 10 metre height. Find time after which it strikes ground, velocity with which it hit ground, ठीक है। तो अभी क्वेश्चन कैसा है कि एक बिल्डिंग है, ठीक है, बिल्डिंग की कुछ हाइट है 10 मीटर। अभी जो बॉल प्रोजेक्ट किया गया वो बिल्डिंग के टॉप मोस्ट पॉइंट से किया गया, ऐसा नहीं है कि बिल्डिंग के बॉटम से आपने प्रोजेक्ट किया, बिल्डिंग के टॉप से आपने प्रोजेक्ट किया, ये कुछ हाइट तक जाएगा और फिर ये ग्राउंड पे वापस आ जाएगा, ऐसा ही होगा ना, ठीक है। तो u की वैल्यू दी गई है, जिस वेलोसिटी से ये प्रोजेक्ट किया गया वो वैल्यू गिवन है 5 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अब आपको टाइम बताना है after which it strikes ground, वो टाइम जिसके बाद ये ग्राउंड में स्ट्राइक करता है। तो देखिए अगर हम इसको मोशन को पार्ट में ब्रेक करना चाहें तो पार्ट में ब्रेक कर सकते हैं। यहाँ से यहाँ तक ये वेलोसिटी तो जीरो होगी ना, कुछ टाइम लगेगा, फिर सेम टाइम यहाँ से यहाँ तक लगेगा, ठीक है, उसके बाद कुछ टाइम लगेगा नीचे गिरने में। तो T one, T two, T three तीन तरह के टाइम है, आप चाहें तो इन तीनों को अलग-अलग निकाल के यहाँ पे आंसर लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैं ऐसा नहीं करूंगा, मैंने आपको साइन कन्वेंशन पढ़ाया हुआ है और अभी मैं साइन कन्वेंशन की हेल्प लूंगा। मैं केवल इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट, इनिशियल पॉइंट क्या है ये वाला और फाइनल पॉइंट क्या है ये वाला, तो डिस्प्लेसमेंट कितना है बताओ, फाइनल माइनस इनिशियल, फाइनल कहाँ जा रहा है ये वाला जीरो, और इनिशियल कहाँ पे था 10। तो यहाँ पे जो आपको ध्यान देना है कि h की वैल्यू 10 नहीं होगी, माइनस टेन होगी, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट यही होता है ना, फाइनल माइनस इनिशियल, ये क्या रहेगा माइनस टेन रहेगा, ठीक है। h की वैल्यू क्या लेंगे माइनस टेन, ठीक है। एक्सेलरेशन आपको पता ही है 10 होता है। तो अब हम फॉर्मूला लगाने वाले हैं, क्या निकालना था हमें, टाइम निकालना था, तो अब हम फॉर्मूला लगाने वाले हैं। वैसे क्या फॉर्मूला होता है, एस इक्वल टू मैं लिखता हूं पहले और फिर मैं साइन कन्वेंशन के अकॉर्डिंग फॉर्मूला लगा दूंगा, U T plus half A T square, यही फॉर्मूला होता है ना, ठीक है। एस क्या लिखेंगे माइनस टेन, you देखो पॉजिटिव है नेगेटिव है, पॉजिटिव है क्योंकि अपवर्ड डायरेक्शन में है, तो फाइव टी प्लस हाफ, ए क्या है जी क्या होता है पॉजिटिव या नेगेटिव, नेगेटिव तो माइनस टेन, और टी स्क्वायर, टी ही तो निकालना है, है ना? Time after which it strikes on तो मैंने इनिशियल और फाइनल पॉइंट की बात की है। ठीक है, अगर आप चाहें आप खुद से एक बार सॉल्व करके देखना, ये तीन टाइम अलग अलग ले लेना और फिर इसको सॉल्व करना, थोड़ा लेंदी न्यूमेरिकल होगा। अभी मैंने इनिशियल और फाइनल टाइम की बात की है इसमें। तो ये हमारा टू फाइव जा टेन, फाइव टी स्क्वायर, सबको हम लेफ्ट हैंड साइड में ले लेते हैं, five t square minus five t minus ten, ये क्या आ गया हमारा जीरो। तो इस तरह से ये t square minus t minus two क्या आ जाएगा जीरो। अभी ये क्वाड्रेटिक तो है लेकिन ये मिड टर्म स्प्लिट से भी हो जाएगा सॉल्व। तो मैं मिड टर्म स्प्लिट आपने पढ़ा होगा तो उससे मैं सॉल्व करूंगा। Minus two t plus t इस तरह से कर सकते हैं। इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो टू टी स्क्वायर होगा। मिड टर्म को इस तरह से स्प्लिट करें कि ऐड और सब्ट्रैक्ट करके ये टर्म आ जाए और मल्टीप्लाई करके ये दोनों का मल्टीप्लीकेशन आ जाए, यही करते हैं ना। तो देखो क्या आ जाएगा, t t minus two plus one t minus two zero. तो टी प्लस वन और टी माइनस टू, तो टाइम की दो वैल्यू आ रही है, माइनस वन और टू। बताओ माइनस वन हो सकता है क्या? नहीं, माइनस वन फिजिबल ही नहीं है, टाइम नेगेटिव नहीं होगा। तो कौन सी वैल्यू हो जाएगी टाइम की? टू। तो पूरा टाइम क्या लगा इसको नीचे तक पहुंचने में? टू सेकेंड का। बताओ क्लियर है? अब नेक्स्ट है velocity with which it hit ground. तो अब वेलोसिटी के लिए भी हमारे पास क्या फॉर्मूला होता है? You plus eight, यही बेसिक फॉर्मूला होता है ना। मैं साइन कन्वेंशन यूज करके इनिशियल और फाइनल पॉइंट, तुम्हारे पास कोई दूसरा मेथड हो, बेसिक मेथड जो लगे कि नहीं ये मुश्किल लग रहा है, तो मुझसे निकाल के देखो आंसर आएगा, लेकिन लेंदी हो जाएगा, जो न्यूमेरिकल है वो थोड़ा लेंदी हो जाएगा, है ना। तो इनिशियल फाइनल क्या है? We, you की वैल्यू प्लस फाइव और एक्सेलरेशन क्या है? माइनस टेन, और टाइम क्या रहेगा हमारा बताओ? टू। तो फाइव माइनस ट्वेंटी कितना आ गया? माइनस फिफ्टीन। तो माइनस में तो आना ही चाहिए ना, आप साइन कन्वेंशन के अकॉर्डिंग निकाल रहे हैं। वेलोसिटी किधर है? डाउनवर्ड डायरेक्शन में, नेगेटिव ही आनी चाहिए। तो अगर कोई केवल वैल्यू पूछे तो आप उसको 15 मीटर पर सेकेंड इन कौन सा डायरेक्शन है ये? डाउनवर्ड डायरेक्शन बताएंगे, ठीक है। मतलब अगर कोई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है तो माइनस वाला टर्म भी अगर गिवन है तो आप इसको टिक करेंगे, अगर नहीं गिवन है तो ये भी आप टिक करेंगे, क्योंकि माइनस तो केवल डायरेक्शन को बताता है, ठीक है। तो हमने वर्टिकल मोशन के भी डिफरेंट न्यूमेरिकल्स देखे, ठीक है। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम फिर कुछ और टॉपिक के बारे में बात करेंगे।